पूरे दिन में मैं दो बार अंडे खाता हूँ, एक बार दोपहर को एंड एक बार रात को। ये अभी मैं दोपहर के अंडे खा रहा हूँ। अभी दोपहर के एक्चुअल में तीन बज चुके हैं एंड फिर भी मुझे खाना बाकी है। लाइक ये लंच नहीं है मेरा ऑफ कोर्स। मैं बस पाँच अंडे खाता हूँ लंच के साथ। लंच करने के लिए मुझे मेरे पुराने घर में जाना पड़ता है क्योंकि दाल, सब्ज़ी एंड राइस को हम लोग यहाँ पर नहीं बना सकते। हम लोग कुक कर सकते हैं लेकिन वो फिर कुछ ज़्यादा ही टाइम कंज्यूमिंग बन जाएगा, इसलिए टाइम बचाने के लिए हम लोग हमारा पुराने घर में खाना खाने के लिए जाएंगे। एंड ऐसा नहीं है कि हम लोग स्पेशली वहाँ पर जाएंगे खाना खाने के लिए। जिम से हम लोग डायरेक्टली वहाँ पर चले जाते हैं एंड डिस्टेंस बहुत कम है जिम से हमारा पुराना घर का। तो हम लोग यहाँ से जिम जाएंगे, फिर जिम से हम लोग डायरेक्टली पुराना घर पर चले जाएंगे खाना खाने के लिए। एंड ये चीज़ हम लोग सुबह के दस बजे करते हैं। सो साइकिल कुछ ऐसी होती है कि सुबह हमें आठ बजे उठना है, फिर दस या तो फिर ग्यारह बजे हम लोगों को जिम के लिए निकल जाना पड़ता है। एंड फिर हम लोग जिम पर पहुंचकर सारा वर्कआउट ख़त्म करके हमारे पुराने घर पर पहुंचते हैं अराउंड एक बजे। एंड फिर एक बजे से दो बजे तक हम लोग सारा खाना खा लेते हैं एंड फिर वापस से हम लोग यहाँ पर आ जाते हैं। ये भी शायद आपके मन में एक क्वेश्चन होगा कि नए घर में या पुराने घर में हम लोग इस तरह से क्यों रह रहे हैं। ये जो नया घर है हमारा, ये हमने अभी ही परचेज़ किया है एंड यहाँ पर इंटीरियर करना बाकी है, लेकिन because हम लोगों को एक स्टूडियो की नीड थी, इसकी वजह से सिर्फ मैं एंड मेरा भाई यहाँ पर शिफ्ट हो गए हैं। हम लोग यहीं पर खाते हैं एंड यहीं पर सोते हैं, सारी चीज़ हम लोग यहाँ पर ही करते हैं। सिर्फ लंच करने के लिए हम लोग मेरे पुराना घर में जाते हैं। एंड जब इस पूरे घर का इंटीरियर हो जाएगा, बाद में मेरी पूरी फैमिली इस नए घर के अंदर शिफ्ट हो जाएगी। आज बॉडी बिल्डिंग आर्क का दूसरा दिन है एंड आज हम लोग अपने शोल्डर्स को ट्रेन करने वाला है, लेकिन उससे पहले हम लोगों को ऑब्वियसली ये पांच अंडे को खाना होगा। फिर हम लोग पहले हमारे पुराने घर जाएंगे।
आपके मन में शायद ये क्वेश्चन आ सकता है कि मैंने ऑलरेडी पाँच अंडे खा लिए हैं तो फिर अब वापस दूसरे घर जाकर लंच करने की क्या ज़रूरत है। मैं जिम से वापस जब आता हूँ तब मुझे लंच कर लेना चाहिए एंड अब ज़्यादा टाइम नहीं बिगाड़ना चाहिए। लेकिन मेन बात सिर्फ ये नहीं है कि मैंने कितना खाना खाया है एंड कितनी कैलोरीज कंज्यूम की है। अगर मैंने प्री वर्कआउट में ज़्यादा कार्ब्स नहीं खाया है तो फिर मैं किस तरह से फेलियर तक ट्रेन करूँगा एंड मेरे मसल्स के अंदर जो भी ग्लाइकोजन स्टोर्ड होगा वो कब तक स्टोर्ड रह पाएगा मेरे पूरे वर्कआउट में। क्योंकि अगर मैंने प्री वर्कआउट में बहुत कम कार्ब्स कंज्यूम किए हैं तो फिर वो बहुत जल्दी कंज्यूम भी हो जाएंगे। अगर आप 100 ग्राम्स कार्बोहाइड्रेट्स खा कर जाते हो एंड 50 ग्राम्स कार्ब्स खा के जाते हो तो फिर उन दोनों में डिफरेंस होता है। एंड प्री वर्कआउट में कार्बोहाइड्रेट्स खाना मुझे वैसे भी पसंद है, जो लोग कीटो डाइट के ऊपर होता है उन लोगों का मुझे नहीं पता कि वो किस तरह से एग्जैक्टली करता है, लेकिन अगर आप प्री वर्कआउट में ज़्यादा कार्ब्स खा सकते हो तो फिर आपको डेफिनेटली जितने हो सके उतने ज़्यादा कार्ब्स कंज्यूम करके ही जाना चाहिए। सिर्फ प्री वर्कआउट एंड कॉफ़ी के ऊपर डिपेंड होने की जगह पर आपको एक अच्छा मील तैयार करना चाहिए अपने आप के लिए, ताकि आपके पूरे वर्कआउट में आप फेलियर तक ट्रेन कर पाओ एंड आधे वर्कआउट के बाद आपको अपने आप को फोर्स ना करना पड़े वर्कआउट ख़त्म करने के लिए।
आज हमारा एक डेडिकेटेड शोल्डर डे है। मुझे किसी ने एक बार कमेंट में पूछा था कि मेरी ये थियरी है कि अगर हम लोग हर एक मसल को पूरे वीक में दो बार ट्रेन करता है एंड फेलियर तक जाता है तो फिर किस तरह से अपने शोल्डर्स को दो बार ट्रेन करता हूँ, जबकि मैं दूसरे सारे मसल्स को दो बार ट्रेन नहीं करता। एंड मैं एडवाइस भी करता हूँ कि अगर आप फेलियर और बियॉन्ड फेलियर जाते हो एंड आप ऑलरेडी दो तीन साल से वर्कआउट कर रहे हो तो फिर मे बी शायद आपको ब्रो स्प्लिट करनी चाहिए एंड शायद आपको ज़्यादा अच्छे गेन्स दिख सकते हैं, जस्ट because आप अपने मसल्स को ज़्यादा रेस्ट दे सकते हो ब्रो स्प्लिट के अंदर। उनका क्वेश्चन ये था कि मैं शोल्डर्स को क्यों दो बार ट्रेन करता हूँ। वेल, शोल्डर्स के अंदर फास्ट ट्विच मसल फाइबर ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से हमें उनके ऊपर ज़्यादा वॉल्यूम भी परफॉर्म करना पड़ता है एंड ऊपर से वो बहुत ताकतवर नहीं होता है। उनका मेन क्वेश्चन ये था कि मैं शोल्डर्स को क्यों दो बार ट्रेन करता हूँ। वेल, शोल्डर्स के अंदर स्लो ट्विच मसल फाइबर से ज़्यादा होते हैं, जिसकी वजह से वो जल्दी फटीग नहीं होते हैं एंड हमें जितने हो सके उतने ज़्यादा वॉल्यूम्स परफॉर्म करने चाहिए हमारे शोल्डर्स के ऊपर, क्योंकि वो जल्दी फटीग नहीं होता है। एंड अगर आप ज़्यादा वेट उठाने की कोशिश करोगे तो फिर आप बहुत मिजरेबली फेल हो जाओगे अपने मिशन पर, क्योंकि वो कुछ खास वेट्स नहीं उठा पाता है। एंड अगर आप प्रोग्रेस ओवरलोड करने की ट्राई भी करोगे तो भी आपको मेन फोकस अपना रिपीटेशंस के ऊपर रखना पड़ेगा इंस्टेड ऑफ वेट्स। ऐसा नहीं होगा कि आप लेटर रेज में एक दिन तीस केजी से लेटर रेसेस परफॉर्म करोगे। वेल, ऐसा हो सकता है, लेकिन उसके लिए आपको ईगो लिफ्टिंग करना होगा एंड भूल ही जाओ कि आपके शोल्डर्स ग्रो होंगे अगर आपकी मेंटालिटी कुछ इस तरह की है कि आपको थर्टी के जी से लेटर रेसेस परफॉर्म करना है, वो कुछ खास रियलिस्टिक नहीं है। सो शोल्डर्स के ऊपर मैं जितना हो सके उतने ज़्यादा वॉल्यूम परफॉर्म करने की ट्राई करता हूँ एंड इस गोल को अचीव करने के लिए मैं अपने शोल्डर्स को दो बार ट्रेन करता हूँ एंड ऑब्वियसली मेरे शोल्डर्स रिकवर भी हो जाता है, सो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। डंबल लैटरल रेसेस जब भी मैं परफॉर्म करता हूँ तब ड्रॉप सेट तो मस्ट है एंड बाप रे मैं लैटरल रेसेस परफॉर्म करते हुए कुछ ज़्यादा ही अच्छा देख रहा हूँ। एंड स्पेशली ये जो सोनी का Alpha A seven mark four camera है, इससे शॉट्स बहुत अच्छा आता है एंड प्रिंट भी बहुत अच्छी है। लिटरली अगर मैं लड़की होता तो फिर Prem Joshi मेरा क्रश होता। लाइक इसमें सारी क्वालिटीज़ है जो भी मुझे चाहिए। ओके, अब मैं थोड़ा गे साउंड कर रहा हूँ। हाँ, तो लेटरल रेजेस परफॉर्म करने के बाद हम लोग अपने फ्रंट डेल्ट्स को ट्रेन करेंगे एंड पहले एक्सरसाइज हम लोगों ने सीटेड रेडर फ्लाइज लगाए थे एंड अब दूसरी एक्सरसाइज हम लोग डंबल लेटरल रेजेस परफॉर्म करने वाला है। लेटरल रेजेस एक सबसे बेस्ट एक्सरसाइज है आपके मिडल डेल्ट्स के लिए एंड ये अब एक यूनिवर्सल लॉ बन चुका है। सब लोगों को पता है कि अगर आपको अच्छे मिडल डेल्ट्स चाहिए, अगर आपको वो सुपरमैन वाला लुक चाहिए जिसमें आपके शोल्डर्स ब्रॉड दिखते हैं एंड आपकी वेस्ट पतले से दिखती है, तो फिर उस लुक को अचीव करने के लिए आपको लेटरल रेजेस परफॉर्म करना पड़ता है। लेकिन लेटरल रेजेस में भी एक कैच है, जिसमें आप नोटिस करोगे कि पूरी एक्सरसाइज में मैं डंबल्स को एक सर्टेन मूवमेंट पर ला कर वहाँ से वापस रिटर्न कर देता हूँ एंड बहुत नीचे तक लेकर जाने की कोशिश नहीं करता। सारे शोल्डर्स की एक्सरसाइज के अंदर मैं ड्रॉप सेट्स परफॉर्म करता ही हूँ और शायद एक या तो फिर दो सेट में मैं ड्रॉप सेट परफॉर्म नहीं करता। वो डिपेंड करता है कि मेरे शोल्डर एग्जैक्टली कैसा फील कर रहा है। फ्रंट डेल्ट्स के अंदर जो मैंने एक्सरसाइज पिक की है वो है मशीन शोल्डर प्रेस एंड इस मशीन को मैं एक्चुअली बहुत दिनों के बाद यूज़ कर रहा हूँ एंड आप मेरे वेट्स को देख सकते हो कि वो बहुत कम है एंड ये ऑलमोस्ट थोड़ा सा एम्बेरसिंग लग रहा है मुझे कि मेरी फिजिक इतनी अच्छी है लेकिन फिर भी मैं बहुत लाइट वेट्स उठाता हूँ। लाइक मैं लाइट नहीं बोल सकता लेकिन मेरे जो वेट्स होते हैं वो बहुत मीडियम कैटेगरी में आते हैं। मैं बहुत डेंजरसली ताकतवर नहीं हूँ जिम के अंदर। इनमें भी शायद ये कैच हो सकता है। मेरी फिजिक दिखने में थोड़ी एस्थेटिक लगती है लेकिन उसके काउंटर पार्ट में गॉड ने मेरे पास थोड़ी सी स्ट्रेंथ छीन ली है, लेकिन कोई बात नहीं है। हाँ, एंड ये ड्रॉप सेट है ऑब्वियसली, तीन प्लेट से मैं अपना वर्किंग सेट परफॉर्म नहीं कर रहा हूँ, इतनी तो है मेरे में ताकत। एंड मैं जब ये शोल्डर प्रेस लगा रहा हूँ तब आप नोटिस कर रहे होंगे मेरे आर्म्स को, मेरे आर्म्स लिटरली छोटे लग रहे हैं, लाइक इससे बड़े दिखना चाहिए लेकिन छोटे इसलिए दिख रहे हैं क्योंकि जब मैं ये वर्कआउट परफॉर्म कर रहा था तब ऑलमोस्ट रात के आठ या तो फिर साढ़े आठ बज चुके थे। मैं रात को वर्कआउट करने के लिए गया था एंड इसी रीज़न की वजह से मेरे बाइसेप्स एंड मेरी पूरी बॉडी के अंदर पंप बहुत कम आ रहा था क्योंकि इस टाइम पर मैंने ओट मील भी कंज्यूम कर ली होती एंड मैंने रात के जो मैं पाँच अंडे खाता हूँ वो भी मैंने खा लिए होते। सो इस टाइम पर मेरी बॉडी को फूड मिल जाना चाहिए था लेकिन नहीं मिला, जिसकी वजह से मेरी, मेरे मसल्स के अंदर जो भी ग्लाइकोजन स्टोर्स होते हैं वो सारे स्टोर्स ऑलमोस्ट एम्प्टी हो चुके हैं।
कल जो हम लोगों ने बात की थी कि आज मुझे इन टोटल 200 कैलोरीज बर्न करनी है कार्डियो के थ्रू, क्योंकि कल मुझे 100 कैलोरीज बर्न करनी थी एंड वो 100 कैलोरीज मैंने बर्न नहीं की क्योंकि कल रात कुछ ज़्यादा ही लेट हो गया था एंड फिर रात को मुझे चलने के लिए नहीं जाना था। सो, आज मुझे 200 कैलोरीज बर्न करनी है जिसमें से 100 कैलोरीज ऑलरेडी मैंने जिम के अंदर बर्न कर ली। एंड मैंने एक चीज़ नोटिस की कि अगर मैं 5 के ऊपर स्पीड रखता हूँ तो फिर कैलोरीज कुछ ज़्यादा ही कम स्पीड में बर्न हो रही थी एंड जैसे ही मैंने सिर्फ
एक स्टेप इंक्रीज़ किया। जैसे ही मैंने सिर्फ छः की स्पीड एक्टिवेट की तब बहुत जल्दी कैलोरीज बर्न होने लगी। मुझे नहीं पता कि इसके पीछे का एग्जैक्टली रीज़न क्या है, लेकिन ये एक इंटरेस्टिंग था। ऑल्दो अगर आप फाइव की स्पीड से सिक्स की स्पीड पर जाओगे तो फिर ये ऑब्वियसली कुछ ज़्यादा ही फास्ट हो जाएगा कुछ लोगों के लिए। जिसकी हाइट फाइव फुट फाइव से नीचे है उनको तो कुछ ज़्यादा ही लगेगा सिक्स की स्पीड, क्योंकि वो एक्चुअल में थोड़ा सा मुश्किल है चलना। लाइक आप चल सकते हो लेकिन फिर आप Instagram में और मूवीज़ देखते देखते सिक्स की स्पीड पर नहीं चल सकते, क्योंकि उसमें फिर आपको कुछ खास मज़ा नहीं आएगा। लेकिन फिर जब मुझे पता चला कि फाइव की स्पीड के कंपैरिजन में छः की स्पीड में कुछ ज़्यादा ही कैलोरीज बर्न होती है, तो फिर मैंने डायरेक्टली छः की स्पीड एक्टिवेट कर ली एंड फिर मैं छः की स्पीड में ही चल रहा था। सो, हाँ, सौ कैलोरीज बर्न हो गई है। अब मुझे घर जाकर बाकी की सौ कैलोरीज बर्न करनी है।
बाकी की जो सौ कैलोरीज बर्न करनी थी वो भी सक्सेसफुली हम लोगों ने बर्न कर ली है। अब हमारे आज के दिन के कार्डियो की समाप्ति यहाँ पर होती है एंड फाइनली अब मैं डिनर कर सकता हूँ, जिसके अंदर हम हमारे पांच अंडे खाएंगे। लिटरली ये चीज़ थोड़ी सी अजीब थी मेरे लिए कि मैं बस रात को ऐसे ही निकला एंड मैं बस चल रहा हूँ कैलोरीज बर्न करने के लिए, क्योंकि इससे दो साल पहले मैं शायद इस तरह से वॉकिंग करने के लिए चाहता था ताकि मैं कैलोरीज बर्न कर सकूँ, ताकि मैं फ़ैट लॉस कर सकूँ। अगर आपको भी फ़ैट लॉस करना है, अगर आपको भी अच्छी बॉडी बनानी है, तो फिर ये सारी चीज़ें एक्चुअल में बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। आपको बस पूरे डेडिकेशन के साथ ऑल आउट जाना है, हर एक एक्सरसाइज में, कार्डियो में, अपने डाइट में आपको सब चीज़ें ट्रैक करनी है। आपका ऑब्सेशन मैटर करता है कि क्या आप अपनी ड्रीम फिजिक अचीव कर पाओगे या नहीं कर पाओगे। डिसिप्लिन एंड motivation अपनी जगह पर रहा है, लेकिन because मैं कैलिस्थेनिक्स से, अपनी बॉडी से, अपने फेस से, इन सारी चीज़ों से कुछ ज़्यादा ही ऑब्सेस्ड था। मैं ऑब्सेस्ड हो चुका था अपने अपीयरेंस को अच्छा बनाने के लिए। इस रीज़न की वजह से आज मेरी फिज़िक ऐसी है।
इसे कहते हैं कार्डियो के बाद वाला पंप। मैंने सिर्फ वॉकिंग की है एंड ये भी मेरी करंट फिजिक है। पूरे दिन में मैंने इतनी सारी चीज़ें खाई है, लेकिन फिर भी जो भी कुछ ब्लोटिंग थी मेरे स्टमक के ऊपर, मेरा पेट पूरा फूला हुआ था एंड अभी ना तो मेरा पेट फूला हुआ है, ना तो बहुत मोटा एंड चबी दिख रहा हो। हम लोगों को इन टोटल वन होल एग खाना है एंड दो एग वाइट्स खाना है। एंड योक्स को अलग से निकालने की प्रैक्टिस मेरे पास नहीं है, सो इस चीज़ को हमें बहुत अच्छे से परफॉर्म करना होगा और उसमें फेल हो जाऊंगा अपने डाइट को प्रॉपर रखने में।
इतना मुश्किल क्यों है? ओके, एक योक को तो हम लोगों ने सक्सेसफुली जुदा कर दिया है, इसको भी हमें ध्यान से निकालना होगा। ये एक योक के ऊपर मेरा पूरा डाइट डिपेंड कर रहा है। आ, थोड़ा सा चला गया लेकिन कोई बात नहीं। अगर मैं चाहता तो फिर इन दो अंडों को खाने की जगह पर मैं वो जो तीन अंडे हैं जो मैंने नहीं खाया है उन तीन अंडों को भी मैं ऐड कर सकता था एंड कल मेरा वेट कुछ खास इंक्रीज़ भी नहीं होता। इससे मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता कि अगर मैं 100-200 कैलोरीज ज़्यादा खा लूँ तो फिर मेरा वेट 500 या 600 ग्राम इंक्रीज़ हो जाएगा। ये चीज़ बहुत नॉर्मल है मेरे लिए, लेकिन फिर भी बिकॉज़ मैं अभी एक बॉडी बिल्डिंग आर्क के ऊपर हूँ, मैं एक प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर किस तरह से अपना पूरा दिन स्पेंड करता है ये एक्सपीरियंस करने की ट्राई कर रहा हूँ। एंड ये मैं ऑलमोस्ट हमेशा करता था जब मैं कैलिस्थेनिक्स करता था तब, क्योंकि तो मैं बहुत ऑब्सेस्ड हो चुका था वेट लॉस करने के लिए एंड अपनी फ़िज़ीक को जितनी हो सके उतनी ज़्यादा अच्छी बनाने के लिए, जिसकी वजह से मैं पूरा दिन डेडिकेट करता था फिज़िकल एक्टिविटीज़ में, फिटनेस के रिलेटेड नॉलेज को इम्प्रूव करने में। लेकिन जो भी प्रो बॉडी बिल्डर्स होते हैं जो प्रोफेशनली अपने आप को तैयार करते हैं उस एक शो डे के लिए, जैसे शो डे में उन लोगों को जीतना है, तो फिर वो हर एक चीज़ को बहुत प्रिसाइसली मेजर करता है, फिर चाहे वो वर्कआउट्स हो या डाइट हो, हर एक चीज़ वो लोग ट्राई करते हैं कि किस तरह से जितनी हो सके उतनी ज़्यादा परफेक्ट बना सके ताकि उनकी फ़िज़ीक सबसे बेस्ट कंडीशन में आ पाए उस एक शो डे में, ताकि वो उस शो डे को जीत पाए। उन लोगों के अंदर कुछ ज़्यादा ही डिसिप्लिन होता है एंड नॉर्मल लोग जो जिम के अंदर आता है, अगर आप उन लोगों को पूछोगे तो कि आपको कैसे फिज़िक चाहिए, तो फिर वो बस ऐसा ही बोल देंगे कि मुझे बस ये जो एक्स्ट्रा बेली फैट है मेरा पेट के ऊपर, बस मुझे उस फैट को रिड्यूस करना है एंड मुझे कुछ खास मसल्स नहीं बनाना है। क्या मतलब आपको मसल्स नहीं बनाना? आप पूरा दिन एक अच्छा डाइट फॉलो करने की ट्राई कर रहे हो, आप एक अच्छा वर्कआउट रूटीन फॉलो कर रहे हो, आप वेट्स उठा रहे हो, लेकिन आपको मसल्स नहीं बनाना, आपको बस फैट रिड्यूस करना है। एंड वो ऐसा भी बोलेंगे कि उनको एक बॉडी बिल्डर जैसे फिज़िक नहीं चाहिए, उनको एस्थेटिक एक एथलीट जैसी फिज़िक चाहिए। वेल, अगर आप सिर्फ एक एस्थेटिक बॉडी को अचीव करने की ट्राई कर रहे हो तो फिर भी आप लोगों को एक low body fat percentage maintain करना होगा एंड उस लो बॉडी फैट में भी आपके मसल्स ह्यूमन आई से आइडेंटिफाई कर पाए कि ओके इस आदमी के पास एक्चुअल में मसल्स है। एंड वो चीज़ करने के लिए आप लोगों को जितने हो सके उतने ज़्यादा मसल्स पुट इन करने की ट्राई करनी होगी, ताकि जब आप अपना बॉडी फैट परसेंटेज डिक्रीज करो तब आपके मसल्स दिखें। वो लोग ऐसी सारी चीज़ें नहीं सोचते, वो लोग बस ऐसा ही डायरेक्टली बोल देते हैं कि उनको बस एक Bodybuilder जैसी फिजिक नहीं चाहिए क्योंकि वो बहुत ओवर लगता है। अपनी बॉडी को ऑल इन देने की जगह पर, पूरे वर्कआउट में अच्छे से ट्रेन करने की जगह पर एंड ऐसी चीज़ें सोचने की जगह पर कि मुझे एक्चुअल में एक Bodybuilder की तरह ट्रेन करना चाहिए ताकि मैं एक प्रोफेशनल जो Bodybuilder होता है उससे थोड़ा सा करीब आ पाऊँ एंड जैसे फिजिक उन लोगों ने अचीव किया है उनसे बस 25% भी अचीव हो जाए मेरी तो भी मैं खुश हो जाऊंगा। वो लोग जितने हो सके उतने ज़्यादा मसल्स पुट इन करने की ट्राई नहीं करते, वो लोग स्टार्टिंग में ही अपने आप को रिस्ट्रेन करने की ट्राई करता है कि ओके because मुझे Bodybuilder जैसा नहीं दिखना तो मैं जिम में आकर अगर बातचीत करूँगा दूसरे लोगों के साथ एंड पूरे वर्कआउट में एक जोन में नहीं जाऊंगा तो फिर उससे कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ता। मैं ऑलरेडी पूरे दिन काम करता हूँ, मेरी जॉब होती है, फिर घर आकर भी मेरे ऊपर इतनी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, तो फिर अब क्यों मैं जिम में जाकर वापस से जोन में जाऊँ एंड फेलियर तक ट्रेन करूँ एंड फिर वापस से घर जाकर अपनी मील लूँ। ये सारी चीज़ें करने की मुझे क्या ज़रूरत है, क्योंकि मुझे Bodybuilder नहीं बनना। वेल, अगर आपको एक एस्थेटिक बॉडी भी चाहिए तो भी आपको थोड़ा सा डिसिप्लिन सीखना होगा, ऐसा डिसिप्लिन जो एक प्रो Bodybuilder के पास होता है। जो भी प्रो Bodybuilders होता है, फिर चाहे वो नेचुरल हो या एनहेंस्ड हो, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। वो सारे Bodybuilders ऑल आउट जा रहे हैं अपनी फिजिक को अच्छी बनाने के लिए। इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता कि आप स्टेरॉइड्स ले रहे हो या नहीं ले रहे हो। अगर आपको एक पूरा दिन एक अच्छा डाइट फॉलो करना है एंड जिम में जाकर भी चाहे आपके पूरे दिन में कितनी भी बुरी चीज़ क्यों ना हुई हो, आपके पास कितनी भी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्यों ना हो, आपको जिम में जाकर हैवी लिफ्ट करना पड़ेगा, इंटेंसिटी मेंटेन करनी पड़ती है, वर्कआउट्स ट्रैक करना पड़ता है एंड वो सारी चीज़ें करनी पड़ती है जिन चीज़ों की वजह से वो शो डे में वो Bodybuilder जीत पाए। एंड ये सारी चीज़ें करने के लिए उन लोगों को डिसिप्लिन रहना पड़ता है। सो, उन लोगों को रिस्पेक्ट शो करने के लिए एटलीस्ट आप ऐसा बोलना बंद कर सकते हो कि मुझे एक Bodybuilder जैसे फिजिक नहीं चाहिए। ऑफ कोर्स आप एक Bodybuilder जैसे फिजिक को अचीव नहीं कर पाओगे क्योंकि आपके पास इतना डिसिप्लिन ही नहीं है कि आप उस लेवल तक पहुंच पाओ। ऑफ कोर्स आप ऐसा डिसिप्लिन बिल्ड कर सकते हो, लेकिन मोस्ट ऑफ द लोगों के पास ये मेंटालिटी नहीं होती कि वो अपनी फिजिक को, अपने डाइट को, इन सारी चीज़ों को वो लोग इतना पुश कर पाए एंड अपनी बॉडी को उसके लिमिट के पार ले जा पाए। इन सारी चीज़ों को करने के लिए आपके पास एक प्रोफेशनल Bodybuilder जैसी मेंटालिटी होनी चाहिए। एंड अगर आपको एक एस्थेटिक बॉडी भी बनानी है तो भी आपका मेन गोल यही होना चाहिए कि आपको एक Bodybuilder जैसा ट्रेन करना है, आपको एक Bodybuilder जैसी लाइफस्टाइल जीनी है, फिर चाहे वो छोटी सी क्यों ना हो। एक Bodybuilder को अगर हम साइड बाय साइड में रखते हैं तो फिर वो ऑल आउट जाता है एंड पूरे दिन वो इसी तरह से एक्ट करेगा जिस तरह से उसके मसल्स जितने हो सके उतने ज़्यादा ग्रो हो पाए। एंड अगर हम उसके साइड में आपको रखें तो फिर आप एटलीस्ट उसकी एक छोटी सी लाइफस्टाइल जी सकते हो, जिसकी वजह से आप एटलीस्ट ट्वेंटी फाइव या तो फिर थर्टी परसेंट करीब आ पाओ उस Bodybuilder के। जब भी आप जिम में जाते हो तब आपको वो सारी चीज़ें करनी चाहिए जो भी चीज़ें आपको उस Bodybuilder जैसा दिखने के लिए मदद कर पाए। आपको एक ऐसा डाइट फॉलो करना चाहिए जो डाइट आप लाइफ टाइम तक फॉलो कर पाओ एंड आप अपने आप को हेट भी ना करने लगो एंड आप थोड़ी आसानी से जी पाओ। जब एक Bodybuilder शो के लिए प्रेप करता है तो फिर उसके लिए कुछ ज़्यादा ही मुश्किल हो जाता है एंड आपको इस तरह से ना तो बल्किंग करने की ज़रूरत है ना तो कटिंग करने की ज़रूरत है। जिस तरह से एक Bodybuilder bulking and cutting करता है उस तरह से आपको बल्किंग एंड कटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो अपना बॉडी फैट परसेंटेज एट परसेंट से भी ज़्यादा नीचे लेके जाने की कोशिश करता है। एंड मान लो कि आपने कट भी किया है तो भी आपको टेन परसेंट से ज़्यादा नीचे जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको इतना श्रेडेड होने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप एक प्रो Bodybuilder नहीं हो एंड मोस्ट प्रोबेबली आपके पास नॉर्मल जेनेटिक्स होंगे। उन नॉर्मल जेनेटिक्स के साथ अगर आप टेन परसेंट से भी ज़्यादा नीचे का बॉडी फैट परसेंटेज मेंटेन करने की ट्राई करोगे तो फिर भूल जाओ कि आप मसल्स बिल्ड करोगे एंड ऊपर से आपके पास जो भी मसल्स होंगे वो भी शायद आप खो देंगे। सो इससे ज़्यादा अच्छा यही रहेगा कि आप अपना बॉडी फैट परसेंटेज मेंटेन करने की ट्राई करो एंड उसी बॉडी फैट पर ईयर अराउंड रहो ताकि आप ईयर अराउंड अच्छे भी दिखो एंड आप मसल्स भी पुट कर पाओ। आपको 17 और 18 परसेंटेज तक जाने की कोई ज़रूरत नहीं है एंड फिर जब आप कट करोगे तब आपको 9 परसेंटेज तक अपना बॉडी फैट परसेंटेज लेकर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप Bodybuilder नहीं हो ना तो आप कम्पीट कर रहे हो ना तो आपके पास वो सारे सप्लीमेंट्स होंगे जो भी सप्लीमेंट्स वो Bodybuilder ले रहा है, वो पूरा दिन अपनी बॉडी के ऊपर काम कर रहा है एंड आप अगर अपना पूरा दिन नहीं दे रहे हो अपनी बॉडी के लिए तो फिर आप कैसे ये इमेजिन कर रहे हो कि आप भी अगर वही सेम प्रोटोकॉल फॉलो करोगे जो प्रोटोकॉल एक Bodybuilder फॉलो करता है because उसको एक शो में जीतना है, तो फिर आपकी फिजिक भी वैसे हो जाएगी जैसे फिजिक उस एक Bodybuilder की है। ये मिसकंसेप्शन मैंने बहुत जगह पर देखा है कि लोग यही सोच कर बल्किंग एंड कटिंग की स्ट्रीक पर आते हैं because Bodybuilder ये करते हैं, लेकिन Bodybuilder वो फर्स्ट प्लेस पर इस रीज़न से करता है क्योंकि जब शो डे आता है तब वो लोग अपनी बॉडी फैट परसेंटेज को टेन से भी नीचे लेकर जाता है एंड because वो बहुत अनहेल्दी होता है इसकी वजह से वो लोग वापस से बल्किंग करके अपना बॉडी फैट परसेंटेज अराउंड थर्टीन और फोर्टीन तक लेके आते हैं। लेकिन जब हम लोग एक नॉर्मल इंसान की बात करें जो हर रोज़ जिम जाता है एंड एक ठीक ठाक डाइट फॉलो करने की ट्राई करता है, जिसने सिर्फ अभी एक साल से जिम ज्वाइन किया है, तो फिर वो भी एक बल्किंग की स्ट्रीक पर आएगा। जब उसने बल्किंग करना स्टार्ट किया होगा तब उसका बॉडी फैट परसेंटेज अराउंड 14 होगा एंड फिर बल्किंग करके वो अपना बॉडी फैट परसेंटेज को 18 तक लेकर जाएगा, 19 तक लेकर जाएगा। उसके एब्स, उसके हाथों की वेन्स लिटरली दिखेगी भी नहीं, उसकी डबल चिन कुछ ज़्यादा ही बन जाएगी, जिसकी वजह से उसके नेक एंड उसके फेस के बीच में किसी तरह का सेपरेशन भी नहीं रहेगा। वो बल्किंग को समझ भी नहीं पाता है एंड फिर भी वो बल्किंग एंड कटिंग करता है जस्ट because ये सुनने में ज़्यादा एडवेंचरस लगता है। मैं अपनी स्लीप को भी बहुत अच्छी तरह से ट्रैक कर रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है कि जो भी प्रो बॉडी बिल्डर्स होता है वो अपनी स्लीप को लेकर बहुत डिसिप्लिन्ड होता है एंड वो अपनी स्लीप को कभी भी ग्रांटेड में नहीं लेते, क्योंकि स्लीप एक सबसे बेस्ट तरीका है अपने मसल्स को रेस्ट देने का एंड उनको रिकवर करने का। एंड अगर आप हर रोज़ सात आठ घंटे की नींद नहीं लेते एंड वर्कआउट फेलियर तक करते हैं तो फिर आप किस तरह से अपने बेचारे मसल्स के ऊपर ऐसा ओपिनियन रख सकते हो कि वो लोग रिकवर हो जाएंगे, जबकि आपने कभी भी उनको टाइम ही नहीं दिया रिकवर होने का। आप लोग अब तीन तीन बजे तक अपनी फीमेल फ्रेंड्स के साथ बातचीत करोगे एंड फिर सुबह उठकर आठ बजे हार्ड स्टाइल सॉन्ग्स सुनोगे एंड प्री वर्कआउट लेकर जिम में जाओगे एंड ओवर ट्रेन करोगे अपने मसल्स को एंड फिर घर आकर वापस से टीवी सीरीज देखने लगोगे। यही सारी चीज़ें कर कर हम लोगों ने बॉडी बिल्डिंग लाइन को बहुत ही नीचे गिरा दिया है एंड हम लोग ऑलमोस्ट डिस्कनेक्टेड हो गए हैं बॉडी बिल्डिंग की पूरी एरिना से। हम लोगों को पता ही नहीं है कि बॉडी बिल्डिंग की दुनिया कैसे दिखती है। हम लोग बस फन वे में बॉडी बिल्डिंग को देखते हैं एंड वही सारी चीज़ें करते हैं जो भी चीज़ें हमें करने में मज़ा आता है। लेकिन जब बात आती है एक प्रो बॉडी बिल्डर की, जैसे लाइफस्टाइल वो जीता है, जैसे सेक्रीफाइसेस वो करता है, वैसे सेक्रीफाइसेस हम लोग करने के लिए तैयार नहीं होते क्योंकि हमारे पास इतना डिसिप्लिन नहीं है एंड हम लोगों को बस एक थ्रिल चाहिए अपनी लाइफ में एंड वो थ्रिल हम लोग बॉडी बिल्डिंग की दुनिया से लेते हैं। जो भी प्रो साइड्स होती है वो हम लोग ले लेते हैं एंड जो भी नेगेटिव साइड्स होती है उनको हम इग्नोर करते हैं। एंड इसी रीज़न की वजह से जो भी लोग तीन तीन साल तक, चार चार साल तक वर्कआउट करते हैं, उन लोगों की बॉडी ऑलमोस्ट एक नॉर्मल इंसान जैसी होती है, लेकिन थोड़ी सी ज़्यादा होती है, थोड़ी सी कट्स दिखती है, थोड़ी सी वेन्स दिखती है। लेकिन अगर वो सिर्फ थर्टी और फोर्टी परसेंटेज भी इस तरह से एक्ट करेगा जिस तरह से एक प्रो Bodybuilder एक्ट करता है, तो फिर वो लिटरली कहीं ज़्यादा मसल्स पुट ऑन कर सकता है। कुछ ऐसी सिंपल चीज़ें होती है जो फॉलो करनी होती है ताकि आप उस प्रो Bodybuilder के जैसा दिख सकते हो। प्रो Bodybuilder जैसा आप नहीं दिख सकते कभी भी, क्योंकि वो लोग पूरा दिन देते हैं, लेकिन because आपके पास और भी चीज़ें हैं करने के लिए, इसलिए आप सिर्फ वो सारी चीज़ें करोगे जो भी आपके हाथों में है। इस मील को कंप्लीट करने के बाद मैं पूरा जग पानी का पीने वाला हूँ एंड फिर इसके कॉन्सिक्वेंसेस में शायद मुझे रात में दो तीन बार उठना पड़ा, लेकिन उससे कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मैंने कुछ ज़्यादा ही वाटर निकाल दिया है अपनी बॉडी में से स्वेटिंग के ज़रिए। एंड मुझे एक लीटर पानी तो पीना ही होगा क्योंकि मैंने आज पूरे दिन में ज़्यादा पानी भी नहीं पिया था। सो दो लीटर वाटर का गोल कंप्लीट करने के लिए मुझे पानी भी पीना होगा। सो मील कंप्लीट करके मैं सो जाने वाला हूँ। मुझे आज एक घंटे की एक्स्ट्रा नींद भी लेनी होगी क्योंकि कल मैं सिर्फ सात घंटे सोया था और मैं चाहता हूँ कि मैं हर रोज़ आठ घंटे सो, at least eight hours of sleep मुझे चाहिए हर रोज़। इसलिए आज मैं एक घंटे जल्दी सोने वाला हूँ। फ़िलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही।